स्वागत है आपका आपके अपने चैनल study with Pradeep में। दोस्तों, बायोलॉजी सब्जेक्ट के लिए Tgt, pgt, Lt और Gic को ध्यान में रख करके हम आपके लिए लेकर के हैं एग्जाम पॉइंट। और यह एग्जाम पॉइंट आज का जो आपके सामने है नंबर सिक्स एग्जाम पॉइंट है, हिंदी मीडियम में है और इंग्लिश मीडियम की ट्वेंटी टू तक आपको सेंड की जा चुकी है, मतलब आगे की श्रृंखलाएँ आपकी रेडी हो रही हैं। यहाँ पे यदि आप इस श्रृंखला से जुड़ना चाहते हैं तो इसे जुड़ने के लिए आप हमारे WhatsApp number eight double zero four one zero nine nine eight nine पे हमें व्हाट्सअप करके हमारे इस श्रृंखला से आप जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए आप पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अपने मित्रों को भी शेयर कर दीजिए। यह पूरा पीडीएफ आपको जितने भी पीडीएफ बनाए जाएंगे वह सभी पीडीएफ आपको नाइन्टी नाइन रुपये में मिल जाएंगे, यानी आपको वन टाइम नाइन्टी नाइन रुपये देने हैं। आपको हिंदी के सभी और इंग्लिश के सभी एग्जाम पॉइंट्स आपको अवेलेबल हो जाएंगे, यानी मिल जाएंगे। टोटल हिंदी में जो एग्जाम पॉइंट्स होंगे वो आपके कम से कम सौ होंगे और इंग्लिश में भी आपके कितने होंगे, सौ होंगे, यानी दो सौ एग्जाम पॉइंट्स। और एक एग्जाम पॉइंट में आपके लगभग पचास क्वेश्चन है, तो पचास से दो सौ करें तो दस हज़ार प्रश्नों की हम लोग तैयारी यहाँ से करने वाले हैं। ये भरोसा करिए कि एनसीईआरटी का निचोड़ है, आपके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उसका निचोड़ है, साथ में रिपीटेड एंड रिलेटेड क्वेश्चन के निचोड़ हैं। ये सभी चीज़ें आपके एग्जाम में कम से कम एक सौ दस के स्कोर को आपको मेंटेन कराएगी, चूँकि एक हज़ार से ज़्यादा प्रश्नों का आपका एक सुपर एग्जाम पॉइंट होगा, तो वह सुपर एग्जाम पॉइंट आपके सभी का निचोड़ होगा और हम उम्मीद करेंगे उसी में से आपके ज़्यादातर क्वेश्चन मिल जाएंगे। कहने का अर्थ ये है कि अगर आप इसे मन से करते हैं तो आपको इसका लाभ मिलेगा। हम लोग स्टार्ट करते हैं और बिना वक्त गंवाए पहला पॉइंट जो आपके सामने दिखाई पड़ रहा है कुछ इस प्रकार से है। आपको इसी प्रकार का यही पीडीएफ आपको सेंड किया जाता है, बस उसके बीच बीच में कलर लगा दिया गया। यहाँ कलर नहीं लगाया गया क्योंकि वीडियो बनाने में थोड़ा सा आपका अट्रैक्शन सही नहीं रहता है, ठीक है, उस समय प्रॉब्लम होती है, ठीक है, वीडियो बनाने में। यहाँ पर आ जाते हैं, कह रहा है कैप सेल। कैप सेल जो है ओडोगोनियम शैवाल में पाए जाते हैं। कैप सेल क्या होता है? कैप सेल ओडोगोनियम शैवाल में पाए जाते हैं। आगे देखिए दिया गया ओडोगोनियम, ओडोगोनियम के बारे में दिया गया तंतुवत होता है, आशाखित होता है, ठीक है। इसमें कुछ कोशिकाओं की तरफ तिर्यक पट्टी पाई जाती है, लेकिन कुछ कोशिकाओं में क्या पाई जाती है, तिर्यक पट्टी पाई जाती है, बनी हुई तिर्यक पट्टी पाई जाती है। यही कारण होता है कि इसे कैप सेल कहते हैं। ओडोगोनियम, अगली पॉइंट है आपकी, ओडोगोनियम एक प्रकार का तंतु युक्त हरा शैवाल है। इसमें ओगैमस प्रकार का निषेचन होता है। कैसा? ओगैमस प्रकार का निषेचन होता है। पौधे में तीन प्रकार का निषेचन होता है। कैसे होता है? आइसोगैमस, ठीक है, एन आइसोगैमस और ओगैमस, ठीक है। आइसोगैमस मतलब दोनों गैमीट, जो नर और मादा दोनों गैमीट हैं, वह गैमीट मेल और फीमेल गैमीट जो होते हैं कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं मार्फोलॉजिकली, फिजिकल फिजियोलॉजिकली। कैसे दिखाई पड़ेंगे आपको? मार्फोलॉजिकली बात करें तो कैसे दिखाई पड़ेंगे, वो आपको इक्वल दिखाई पड़ेंगे। एन आइसोगैमस में वो मार्फोलॉजिकली इक्वल नहीं होंगे, एक मान लीजिए छोटा है एक बड़ा होता है, ठीक है, लेकिन ओगैमस में दोनों डिफरेंट होते हैं। एक ऐसा होता है तो इसकी अगर हम बात करें तो कह रहा है कि कैसा होगा, ओगैमस टाइप का होगा, यानी मेल और फीमेल अलग अलग प्रकार के गैमीट जैसे दिखाई पड़ेंगे।
एक ओगोनी ओडोगोनियम में एक मादा गैमीट तथा एक एंथ्रीडियम में दो एंथ्रोजॉइड्स पाए जाते हैं। एक ओगोनियम में कितने, ओडोगोनियम में कितने, एक मादा, देखिए इसके जो ओगोडिन ओडोगोनियम में जो है कितने, एक मादा गैमीट पाया जाता है तथा एक एंथ्रीडियम की अगर हम बात करें तो कितने, दो एंथ्रोजॉइड्स पाए जाते हैं। एक एंथ्रीडियम में कितने एंथ्रोजॉइड्स, दो पाए जाते हैं। जैसे आप देखे होंगे परागकण कितना होता है, दो होते हैं, ठीक है, और पराग जो ओव्यूल होता है एक होता है, तो वही यहाँ पे सेम कंडीशन है, उसी से तुलना कर लीजिए। तो एंथ्रीडियम में कितने, दो एंथ्रोजॉइड्स पाए जाते हैं, जबकि यहाँ पे मादा गैमीट कितने होते हैं, एक होते हैं। ये आपस में त्रिसमेकन करते हैं। आपको याद होगा दोहरा निषेचन, दोहरा निषेचन आप पढ़े होंगे तो पहले क्या बनता है, एन एन मिलकर के टू एन बन लेता है, फिर इसी से एन मिल जाता है, ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं, दोहरा निषेचन कहते हैं, या ट्राइसोमी कहा जाता है, त्रिसमेकन कहते हैं। सही हिंदी इसके लिए क्या यूज होती है, त्रिसमेकन यूज होती है। आप क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर नंबर सेकंड में sexual reproduction in flowering plant में अवश्य पढ़े होंगे और मुझे भरोसा कि आप इसके बारे में जानते भी होंगे। त्रिसमेकन क्या होता है, दोहरा निषेचन क्या होता है, सेम उसी प्रोसेस का यहाँ पे भी रिप्रोडक्शन होता है। नास्टाक, एनाबिना, ओसिलेटोरिया, ठीक, आदि नील हरित शैवालों में वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने की क्षमता होती। देखिए कौन कौन है, कह रहा है नाइट्रो नास्टाक है, एनाबिना है और ओसिलेटोरिया है आदि नील हरित शैवालों में वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने की क्षमता होती। अब प्रयोगों द्वारा यह स्थापित हो चुका है कि धान की खेती में नील हरित शैवालों का संरोपण करने से पैदावार 30% तक बढ़ाई जा सकती है। किसमें, अगर इनमें से किसी का उपयोग कर लिया जाए तो धान की पैदावार कितने प्रतिशत बढ़ाई जा सकती है। चूँकि धान खरीफ फसल है और खरीफ फसल बरसात के सीजन में बोई जाती है, बरसात में शैवाल भी उगते हैं, तो इन्हें अगर हम अपने खेतों में उगाते हैं तो इससे हमारे प्रोडक्शन जो होता है वो कितना बढ़ जाता है, लगभग 30% प्रोडक्शन का इंक्रीमेंट हो जाता है। नील हरित शैवालों के उपयोग से ही भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ने के कारण इनका कृषि में महत्व बढ़ जाता है। कह रहा है कि अगर इनके नील हरित शैवालों के उपयोग से ही भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ने के कारण इनका कृषि में क्या हो जाता है, महत्व बढ़ जाता है। एजोला जो कि एक टेरिडोफाइट्स है, साइनोबैक्टीरिया या नीली हरी शैवाल एवं एजो स्पाइरलम, ठीक है, फिर से देखते हैं। एजोला जो है क्या है, एक प्रकार का टेरिडोफाइट्स है जो साइनोबैक्टीरिया, नील हरी शैवाल एवं एजो स्पाइरल स्पाइरलम को स्वतंत्र जीवन यापन करने वाला जीवाणु वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिर करने में सक्षम होता है। एस्चेरिचिया कोलाई या ई कोलाई जीवाणु एक ग्राम नेगेटिव, कैसा, ग्राम ऋणात्मक विकल्पी अवायवी छड़ी आकृति का जीवाणु है। यह नाइट्रोजन स्थिरीकरण स्थिरीकरण नहीं है। यह गर्म रक्त वाले प्राणियों की छोटी आंत में पाया जाता है।
इशरीचिया कोलाई विटामिन के और विटामिन बी ट्वेल्व का संश्लेषण आंत में करता है। यानी ई कोलाई जो है, इशरीचिया कोलाई जो है, यह बैक्टीरिया आपके विटामिन के और विटामिन बी ट्वेल्व के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो कि ग्राम ऋणात्मक होता है, अविकल्पी अवायवीय है, छड़ आकार की बैक्टीरिया होती है और यह नाइट्रोजन स्थिरीकरण नहीं करता। याद रखिएगा, यह नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए जिम्मेदार नहीं होता, चूंकि ये कहाँ पाया जाता है? मनुष्य के शरीर में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? मनुष्य के शरीर में पाया जाता है। और, और भी जीवों में गर्म रुधिर वर्ग वाले, इसमें गर्म रुधिर वर्ग वाले प्राणियों में गर्म रुधिर वर्ग में आपका दो वर्ग आता है, आपको याद होगा, क्लास एवीज आ जाता है और क्लास मैमेलिया आ जाता है। तो इन दोनों में कैसा रक्त होता है? गर्म रुधिर वर्ग होता है। जैसे ही आप जाते हैं कहाँ पे, एम्फीबिया, पीसेज वर्ग, एम्फीबिया और रेप्टिलिया, उसे क्या कहते हैं? कोल्ड ब्लडेड एनिमल कहते हैं। तो गर्म रुधिर वर्ग वाले प्राणियों के आंत में पाया जाता है, कहाँ पे? इंटेस्टाइन में पाया जाता है और विटामिन के और विटामिन बी ट्वेल्व के लिए संश्लेषण का कार्य करता है। प्रकाश के कारण समुद्र में हरे, भूरे तथा लाल रंग के शैवालों का वितरण विभिन्न गहराइयों पर मिलता है। प्रकाश के कारण जो होता है, समुद्र में हरे, भूरे और लाल रंग के शैवालों का वितरण विभिन्न गहराइयों में मिलता है। लाल शैवाल अधिक गहराई पर तथा भूरे तथा सुनहरे लाल शैवाल अधिक गहराई पर तथा भूरे और सुनहरे शैवाल उससे कम, जबकि हरे शैवाल का वितरण कुछ ही गहराई पर मिलता है। यानी सबसे ऊपर हरा शैवाल, फिर भूरे शैवाल और फिर उसके बाद सबसे अंदर कौन पाए जाते हैं? लाल शैवाल पाए जाते हैं। कल हम आपको वीडियो जब बता रहे थे तो हमने आपसे कहा था कि आप एक काम करिए, रोडोफाइसी, फियोफाइसी और क्लोरोफाइसी को डिटेल में पढ़ लीजिए, आपके क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी में दिया गया है। हमने आपको सोर्स बताया था, वहाँ पे अगर आप उस टेबल को पढ़ लेते हैं, तीनों का टेबल बनाया गया है, तो आपको एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट एग्जाम में मिलेगा, गारंटी ले लीजिए Tgt के और Lt के, ठीक है। साइकस की कोरेलॉइड जड़ों में, साइकस की कोरेलॉइड जड़ों में अगर हम बात करें, साइकस की कोरेलॉइड जड़ों में बहुत से नील हरी शैवाल जैसे कि नास्टाक, एनाबीना सहजीवन के रूप में वास करते हैं। साइकस के क्लोराइड रूट में कौन-कौन? नास्टाक, एनाबीना सहजीवन के रूप में वास करते हैं। कवक के साथ शैवाल का साहचर्य लाइकेन कहलाता है। कवक के साथ शैवाल का साहचर्य जो होता है क्या कहलाता है? लाइकेन कहलाता है। लाइकेन थैलस का शैवाल सहयोगी फाइकोबायोंट कहलाता है। क्या कहलाता है? सहयोगी फाइकोबायोंट कहलाता है। जबकि इसका कवक सहयोगी माइकोबायोंट कहलाता है। कह रहा है जो शैवाल है वो क्या कहलाता है? फाइकोबायोंट, और जो कवक है वो क्या कहलाता है? माइकोबायोंट कहलाता है। अधिकतर लाइकेन्स में एस्कोमाइसिटीज के कवक सहजीवी जीवन के रूप में पाए जाते हैं।
शैवालों में क्लोरोप्लास्ट विभिन्न आकार के होते हैं, जैसे कि जालिकावत किसमें पाया जाता है? जालिकावत पाया जाता है क्ले ओडोगोनियम में, कप रूपी क्लेमाइडोमोनास वाल्वाक्स में, सर्पिलाकार किसमें पाया जाता है? स्पायरोगायरा में, मेखलाकार किसमें पाया जाता है? यूलोथ्रिक्स में, डिस्क जैसा किसमें पाया जाता है? वोकेरिया कारा में पाया जाता है। तो ये हैं कुछ जालिकावत ओडोगोनियम में, कप रूपी क्लेमाइडोमोनास वाल्वाक्स, सर्पिलाकार स्पायरोगायरा में, मेखलाकार यूलोथ्रिक्स में, डिस्क जैसा बोकेरिया में, कारा में पाए जाते हैं। लाइकेंस वायु प्रदूषक के अच्छे सूचक हैं। वायु में सल्फर डाइऑक्साइड की मुख्य सूक्ष्म मात्राओं में इनकी वृद्धि का दुष्प्रभाव पड़ता है, अतः ये वायु प्रदूषण के अच्छे सूचक होते हैं। प्रदूषित क्षेत्रों में ये विलुप्त हो जाते हैं या नहीं उगते हैं। प्रदूषित क्षेत्रों में लाइकेंस नहीं उगते हैं या विलुप्त हो जाते हैं। क्लियर हो गया? तो इस प्रकार से हमने 10 अपने महत्वपूर्ण पॉइंट को कंप्लीट किया और ये सभी पॉइंट आपके एग्जाम में रिपीट होती आई हैं, मिलती आई हैं। इसमें कुछ पॉइंट एनसीईआरटी की भी थी, हमने एनसीईआरटी का सोर्स भी बताया कहाँ से लिया गया था। आगे बढ़ जाइए। देखिए, किसी भी परीक्षा की तैयारी जब आप कर रहे हैं तो एक चीज़ याद रखिए कि सरलता और सुगमता से जो चीज़ें अवेलेबल हैं उन्हें आप एक्सेप्ट करना सीख लीजिए। मेरी बात को मानिए, कई बार क्या होता है कि हम बहुत टफ पढ़ने के चक्कर में बेसिक चीज़ें छोड़ देते हैं और इसका खामियाजा बड़ा महंगा पड़ता है। देखिए, जो टफ है वो सबके लिए टफ है। ऐसा मैं नहीं कर रहा हूँ कि आप टफ चीज़ें मत पढ़िए, अच्छी चीज़ें मत, ज़रूर पढ़िए, आप बेहतरीन से बेहतरीन किताब पढ़िए, लेकिन इतना फोकस करिए कि आपका एग्ज़ाम जो होने वाला है वो किस प्रवृत्ति का पेपर होता है, किस शैली का क्वेश्चन पूछा जाता है, किस शैली के क्वेश्चन को पढ़ना है, ये चीज़ें अपने माइंड में सेटअप कर लीजिए। जो एक प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं, लगभग सभी शैली के प्रश्नों को मैच करा करके हम आपके बीच में रख रहे हैं। ये चीज़ें आपको बहुत लाभ करेंगी जब आप परीक्षा की रणनीति बनाएंगे, एग्जाम की रणनीति बनाएंगे तो ये आपको बहुत काम करती हैं। एक एक किताब ऐसी है भाई, लाइकेन पे ही आप पढ़िए तो कई किताबें आपको मिल जाएंगी, शैवाल पे पढ़िए बहुत किताबें मिल जाएंगी। आज जो टॉपिक हमारी है, तो कहने का अर्थ है कि हमें डिटेल तो पढ़ना है, जानना है सब कुछ, लेकिन अभी मेन उद्देश्य आपका क्या होना चाहिए, हमें परीक्षा ओरिएंटेड यानी एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना है। परीक्षा के लिए जो आपके लिए बेहतरीन मटेरियल है उन्हीं को आप पढ़िए, उन्हीं को परचेज करिए। मेरा जहाँ तक अपना विजन होता है मैंने आपके सामने खुल के कह दिया। तो आप इसे परचेज कर सकते हैं सिर्फ 99 रुपये में, आपके लिए महत्वपूर्ण है और अच्छा है। मुझे लगता है कि ये आपके लिए सस्ता होगा, लेकिन आप बाकी आपकी इच्छा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर 11 पे और देखते हैं क्या दिया गया। वालबाक्स आप जानते हैं तथा क्लेमाइडोमोनास इसको भी जानते हैं, क्लोरोफाइसी वर्ग से संबंधित है, जबकि आसिलेटोरिया साइनोफाइसी वर्ग से के अंतर्गत में आते हैं। कोई बात नहीं, आगे बढ़ जाते हैं।
परपटीमस तथा क्रस्ट, परपटीमस या क्रस्टोज, पर्णिन अर्थात फोलियोज तथा छुलिप या फ्रो-, फ्रोटिकोज लाइकेंस के समूह में आते हैं। परपटीमस लाइकेन का थैलस चपटा व कठोर होता है। पर्णल लाइकेन का थैलस चपटा, फैला हुआ तथा पत्तियों की भांति पालित व कटावदार होते हैं। छुपिल लाइकेन का थैलस सुविकसित, छुपिल, बेलनाकार तथा शाखित होते हैं। कह रहा परपटीमस या क्रस्टोज, पर्णिम तथा फोलियोज और छुलिप तथा फ्रक्टोज लाइकेंस के समूह में आते हैं। परपटीमस लाइकेन का थैलस चपटा और कठोर होता है। पर्णिल लाइकेन का थैलस चपटा, फैला हुआ और पत्तियों की भांति पालित व कटाव कटावदार होता है। छुलिप लाइकेन का थैलस सुविकसित, छुलिप, बेलनाकार तथा शाखित होता है। ठीक। क्लोरोफाइसी वर्ग के शैवालों में संचयी भोज्य पदार्थ स्टार्च के रूप में होता है। इन शैवालों में क्लोरोफिल ए तथा क्लोरोफिल बी अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में होता है, जिसके कारण ये गहरे रंग के होते हैं। क्लोरोफाइसी वर्ग में शैवालों में संचयी भोजन पदार्थ स्टार्च के रूप में होता है। इन शैवालों में क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में होता है, जिसके कारण ये गहरे हरे रंग के होते हैं। एसीटेबुलेरिया नामक शैवाल में केंद्रक और कोशिका द्रव्य के आपसी संबंध का अध्ययन किया गया है। इसमें देखा गया है कि आकार की विभेदन के संचालन में केंद्रक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस प्रयोग को हैबरलिन प्रयोग के नाम से भी जाना जाता है। कह रहा है एसिटिबुलेरिया नामक शैवाल में केंद्रक और कोशिका द्रव्य के आपसी संबंधों का अध्ययन किया गया है। इसमें देखा गया कि आकार की विभेदन के संचालन में केंद्रक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस प्रयोग को हैबरलिन प्रयोग के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है? चलिए, सारगासम एक भूरे शैवाल, सारगासम एक भूरा शैवाल है। ठीक है, इसमें द्विगुणित जनन अंग पाए जाते हैं। कैसे जनन अंग पाए जाते हैं? द्विगुणित जनन अंग पाए जाते हैं। इसका मुख्य शरीर कैसा होता है? द्विगुणित होता है, यानी टू एन होता है, यानी स्पोरोफाइट जैसा होता है। ठीक है, प्राकृतिक रूप से प्राप्त लिटमस का स्रोत रोसेला वंश के लाइकेन है। कह रहा प्राकृतिक रूप से जो लिटमस प्राप्त होते हैं उस लिटमस का जो मेन स्रोत होता है वो कौन होता है? रोसेला वर्ग का जो है लाइकेन होता है, रोसेला वर्ग का लाइकेन होता है। लिटमस एक रंजक होता है जिसका उपयोग रासायनिक पदार्थों का पीएच ज्ञात करने में, जिसे आप क्या कहते हैं, जैसे पीएच आपको पता होगा कि एक से सात तक क्या होता है, एसिडिक होता है, और सात को न्यूट्रल कहते हैं, फिर सात से लेकर चौदह तक की जो रीडिंग आती है वो बेसिक होता है। तो ये आपका पीएच ज्ञात करने में काम करता है रसायन में, और उसके सूचक का काम करता है। रोसेला प्रजाति के लाइकेन से ध्यान से देखिएगा, रोसेला प्रजाति के लाइकेन से ओर्सिन स्टेन प्राप्त किया जाता है। क्लेम क्लेडोनिया प्रजाति के लाइकेन का उपयोग भोजन, उस्निया प्रजाति के लाइकेन का उपयोग उस्निक अम्ल प्राप्त करने है तथा पार्मेलिया प्रजाति के लाइकेन का उपयोग मिर्गी रोग के उपचार के लिए दवा बनाने में किया जाता है। यानी एक पॉइंट में चार महत्वपूर्ण पॉइंट है। फिर से देखिए, रोसेला प्रजाति के लाइकेन से ओर्सिन स्टेन ठीक प्राप्त किया जाता है। क्लेडोनिया प्रजाति के लाइकेन का उपयोग भोजन में किया जाता है। उस्निया प्रजाति के लाइकेन का उपयोग उष्णिक अम्ल बनाने में किया जाता है। पार्मेलिया प्रकार प्रजाति के लाइकेन का उपयोग मिर्गी रोग के उपचार की अवधि दवा बनाने में, औषध बनाने में किया जाता है। वालवाक्स की कॉलोनी का आकार गोलाकार होता है। यह कॉलोनी खोखली होती है। इनमें कोशिकाओं की संख्या निश्चित होती है। इसकी कॉलोनी को सिनोबियम कहते हैं। वालवाक्स की कॉलोनी का आकार कैसा होता है? गोलाकार होता है। वालवाक्स की कॉलोनी का आकार कैसा होगा? गोलाकार होता है। यह कॉलोनी खोखली होती है। इसमें कोशिकाओं की संख्या निश्चित होती है और कॉलोनी में सिनोबियम, कॉलोनी को सिनोबियम कहते हैं। वालवाक्स में प्लेकिया अवस्था का निर्माण अलैंगिक जनन के दौरान होता है। वालवाक्स में प्लेकिया अवस्था का निर्माण अलैंगिक जनन के दौरान होता है। अलैंगिक जनन के दौरान वालवाक्स की सिनोबियम के पश्च अर्ध भाग में कुछ कोशिकाएं अंदर की ओर धकेल दी जाती हैं। कह रहा वालवाक्स के सिनोबियम में पश्च अर्ध भाग से कुछ कोशिकाएं अंदर की ओर धकेल दी जाती हैं। इसका कसाभिक गिर जाता है तथा इनका आकार सामान्य वर्धित कोशिका से बड़ा होता है। इन्हें पार्थिनो, पार्थिनोगोनेडिया या गोनेडिया कहा जाता है। गोनेडिया के प्रोटोप्लास्ट में क्रमिक तीन अनुदैर्ध्य विभाजन के फलस्वरूप एक आठ कोश की संरचना बनती है। कितनी? आठ कोश की संरचना बनती है जो उत्क्रमित हो जाती है और अवतल भाग बाहर की ओर होता है। वालवाक्स की इसी, इस आठ कोश की संरचना को प्लेकिया अवस्था कहते हैं। वालवाक्स की इस आठ कोश की संरचना को क्या कहते हैं? प्लेकिया अवस्था कहा जाता है। ठीक हो गया, चलिए। ओडोगोनियम की कुछ जातियों में एंडोस्पोर का विकास एक छोटे नर तंतु पर होता है जिसे बौना नर या नेनेंडिया कहते हैं। यह एपिफाइटिक रूप से मादा तंतु पर विकसित होता है। फिर से देखिए, ओडोगोनियम की कुछ जातियों में एंडोस्पोर का विकास एक छोटे नर तंतु पर होता है जिसे बौना नर या नेनेंडिया कहते हैं। यह एपिफाइटिक रूप से मादा तंतु पर विकसित होता है। लाइकेन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग थियोफ्रेटस ने किया। किसने किया था? थियोफ्रेटस ने किया था। परंतु इसका इसकी खोज सन अठारह सौ बावन में टुल्सन नामक वैज्ञानिक ने किया था। किसने किया था इसकी खोज? किसने किया था? टुल्सन नामक वैज्ञानिक ने किया था। लाइकेन शैवाल तथा कवक में बीच का सहजीवी संबंध होता है, इसमें दोनों को एक दूसरे से लाभ होता है। कुछ वैज्ञानिक जैसे कि क्रोम्बी इस संबंध को होलोटिज्म कहते हैं। क्रोम्बी क्या कहते हैं? होलोटिज्म कहते हैं। एक्चुअली में इसे म्यूचुअलिज्म कहा जाता है, ठीक है। लेकिन एक कुछ वैज्ञानिक ऐसे हैं जैसे कि कॉम्बी हैं, इसे क्या कहते हैं? होलोटिज्म कहते हैं। इसमें कवक शैवाल के ऊपर एक नियंत्रण परजीवी के रूप में पाया जाता है, इनका मानना है। किनका? कॉम्बी का, ठीक। लाइकेन एक शैवाली तथा कवकी घटकों के परस्पर संबंध सहजीवी प्रकृति में होते हैं, जिसमें शैवाल और दोनों को समान लाभ होता है, ठीक। स्पायरुलिना, स्पायरुलिना एक नील हरी शैवाल है। इसमें प्रोटीन की मात्रा 55 से अड़सठ प्रतिशत तक होती है। कह रहा है स्पायरुलिना एक नील हरी शैवाल है, इसमें प्रोटीन की मात्रा 55 से अड़सठ प्रतिशत तक होती है। इसमें खनिज एवं विटामिन भी पाए जाते हैं, अतः इसका प्रयोग भोजन के रूप में होता है। इसका प्रयोग किसके रूप में होता है? भोजन के रूप में किया जाता है। पेंटीजेरा कैनिना को डॉग लाइकेन कहा जाता है। इससे हाइड्रोफोबिया रोग की दवा बनाई जाती है। पेंटीजेरा कैनिना को डॉग लाइकेन कहा जाता है, इससे हाइड्रोफोबिया रोग की दवा बनाई जाती है। साइफेली नामक संरचना लाइकेनों में श्वसन में सहायता करती है। साइफेली नामक संरचना लाइकेनों में श्वसन में सहायता करती है। किसमें? साइफेली नामक संरचना लाइकेनों में श्वसन में सहायता करती है। साइ सिफोलोडियम इसीडियम तथा सोरेडियम लाइकेन में अलैंगिक जनन से संबंधित हैं। सिफेलोडियम, इसीडियम तथा सोरेडियम लाइकेनों में अलैंगिक जनन से संबंधित संरचनाएं हैं। अगार अगार एक पॉलीसेकेराइड होता है जो विभिन्न लाल शैवालों जैसे जिलेडियम, ग्रेसिलेरिया इत्यादि से प्राप्त होता है। इसका उपयोग कृत्रिम संवर्धन माध्यम से ठोस कारक के रूप में होता है। लाल शैवाल रोडोफाइसी वर्ग के अंतर्गत आते हैं। रोडोफाइसी समूह में लाल शैवाल शामिल है। रोडोफाइसी समूह में लाल शैवाल शामिल है। इनका लाल रंग आर फाइकोएरिथ्रिन वर्णक के कारण होता है। लाल शैवाल का लाल थैलस अधिकांशतः बहुकोशिकीय होता है और इनमें से कुछ की संरचना बहुत जटिल होती है। इनमें भोजन का संचय फ्लोरेडियन स्टार्च के रूप में होता है। इस स्टार्च की संरचना एमाइलोपेक्टिन तथा ग्लाइकोजन के समान होती है। फिर से देखते हैं, कह रहा है कि जो रोडोफाइसी समूह के लाल शैवाल शामिल होते हैं, इनका लाल रंग आर फाइकोएरिथ्रिन वर्णक के कारण होता है। लाल शैवाल का लाल थैलस अधिकांशतः बहुकोशिकीय होता है और इनमें से कुछ की संरचना बहुत ही जटिल होती है। इनमें भोजन का संचय फ्लोरेडियन स्टार्च के रूप में होता है। इस स्टार्च की संरचना एमाइलोपेक्टिन तथा ग्लाइकोजन के समान होती है। किसके समान होती है? एमाइलोपेक्टिन तथा ग्लाइकोजन के समान होती है।
कैल्विन तथा उनके साथियों ने प्रकाश संश्लेषण के अप्रकाशिक क्रिया से संबंधित सी थ्री चक्र के पाथवे को क्लोरेला शैवाल की सहायता से प्रदर्शित किया था। फिर से देखते हैं, कह रहा कैल्विन तथा उनके साथियों ने प्रकाश संश्लेषण के अप्रकाशिक क्रिया से संबंधित सी थ्री चक्र के पाथवे को क्लोरेला शैवाल की सहायता से प्रदर्शित किया था और इसके विस्तृत रासायनिक क्रियाओं का पता लगाया था। और इसके विस्तृत रासायनिक क्रियाओं का क्या किया था, पता लगाया था। तो ये आपका एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पे हो गया। प्रायः तीन प्रमुख फाइकोकोलाइड यथा एल्गिनिक अम्ल या एल्गिनेटस अगार तथा केराजेन केराजिनेंस पाए जाते हैं, जो अधिकांशतः समुद्री घास से प्राप्त किए जाते हैं। एल्गेनिक अम्ल भूरे शैवाल के सदस्य जैसे कि लेमिनेरिया, सार्गेसम, एस्कोफिलम आदि के कोशिका भित्ति में पाया जाता है। भूरे शैवाल की कोशिका भित्ति दो परतों की बनी होती है। भूरे शैवाल की कोशिका भित्ति ध्यान से देखिएगा, भूरे शैवाल की कोशिका भित्ति दो परतों से बनी होती है, बाह्य और आंतरिक परत। बाह्य परत जिलेटिन चिपचिपे, किससे? जिलेटिन चिपचिपे पदार्थ जैसे कि एल्गिन, एल्गेनिक एसिड, कैल्शियम लवण आदि से तथा आंतरिक परत सेलुलोज का बना होता है। फिर से देखिए, इसकी बाह्य परत किससे बने होते हैं? एल्गिन, एल्गेनिक एसिड, कैल्शियम लवण से बने होते हैं, जबकि आंतरिक परत किससे? सेलुलोज का बना होता है। इसमें सम्मिलित रूप से फाइको क्या कहते हैं, फाइकोकोलाइड्स कहते हैं। इसका प्रमुख काम शैवालों के शुष्कन व जमने से बचाना या यांत्रिक सुरक्षा प्रदान करना है। ठीक, लाइकेन बंजर शुष्क चट्टानों पर उग सकते हैं, अतः ये प्रारंभिक कॉलोनाइजर्स या पायोनियर्स कहलाते हैं। क्या रहा? प्रारंभिक कॉलोनाइजर या पायनियर कहलाते हैं। इस प्रकार से पारिस्थितिकी दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। यूलोथ्रिक्स की कोशिका में एक हरित लवक होता है। यूलोथ्रिक्स की कोशिका में एक हरित लवक होता है जिसमें दो या तीन पायरिनॉइड्स पाए जाते हैं। दो या तीन क्या पाए जाते हैं? पायरिनॉइड्स पाए जाते हैं। पायरिनॉइड प्रोटीन से बनी हुई संरचना होती है। पायरिनॉइड किसकी बनी हुई संरचना होती है? प्रोटीन से बनी हुई संरचना होती है जो स्टार्च से घिरी रहती है, होती है। ठीक, यह क्लोरोप्लास्ट में पाई जाती है और स्टार्च का संग्रह करती है। पायरिनॉइड बहुत से शैवालों तथा कुछ ब्रायोफाइटा में पाए जाते हैं। पायरिनॉइड बहुत से शैवालों तथा कुछ ब्रायोफाइटा में पाए जाते हैं। फाइकोलॉजी विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत शैवालों का अध्ययन किया जाता है। वर्ष 1935 में प्रसिद्ध वनस्पति वैज्ञानिक एफ ई फ्रीज ने शैवाल समुदाय को 11 वर्गों में विभाजित किया है। कह रहा फाइकोलॉजी विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत शैवालों का अध्ययन किया जाता है। वर्ष 1935 में प्रसिद्ध वनस्पति वैज्ञानिक एफ ई फ्रीज ने शैवाल समुदाय को 11 वर्गों में विभाजित किया था।
साइफेली नामक संरचना लाइकेन के गैसीय विनिमय में सहायता करती है। उच्चवर्गीय पौधों में गैसीय विनिमय का कार्य स्टोमेटा द्वारा होता है। फिर से देखिए, कह रहा है कि साइफेली नामक संरचना लाइकेन के गैसीय विनिमय में सहायता करती है। उच्चवर्गीय पौधों में गैसीय विनिमय का कार्य स्टोमेटा द्वारा होता है, अतः साइफेली स्टोमेटा का समानार्थी भाग होता है। स्टोनिमा साइनोफाइसी वर्ग का तंतुवत शाखित नीली हरी शैवाल है। मिथ्या शाखा की उपस्थिति साइटोनिमा का विशेष गुण होता है। यह तंतु में विभाजन के फलस्वरूप बनता है। साइनोफाइसी नील हरी शैवाल एक प्रोकैरियोट है जिससे शरीर एक कोशिकी होता है। इससे शरीर एक कोशिकी होता है। इसके जननांग में चल जननांगों का अभाव पाया जाता है। इसके जननांग में चल जननांगों का क्या होता है? अभाव पाया जाता है। गांग्रोसिरा गांग्रोसिरा अवस्था बॉकेरिया में पाया जाता है। यह अलैंगिक जनन की एक अवस्था होती है। इस अवस्था में सिस्ट के जीवद्रव्य विभाजित होकर एक केंद्र की अमीबी खंड बनाते हैं, जो अंततः सिस्ट के पार्श्व भित्ति पर बने छिद्र से बाहर आ जाते हैं। शैवालों में लिंगी जनन विशेष प्रकार के युग्मकों के संयोजन द्वारा होता है, जिसे सिनगैमी कहते हैं। ए युग्मक युग्मकधानी में बनते हैं। सिनगैमी की क्रिया जलीय वातावरण में होती है। एक्टोकार्पस एक भूरा शैवाल होता है। ध्यान से देखिएगा, दस प्रश्न और हैं आपके और समय भी आपकी बहुत ज़्यादा नहीं हुई, तो आप ध्यान से इसे देख सकते हैं। थर्टी मिनट में आपका कवर हो जाए, घबराइए नहीं। एक्टोकार्पस एक भूरा शैवाल है जिसमें एक अक्रिय युग्मक से कई क्रियाशील युग्मकों के घिरने की प्रक्रिया क्लैंप फॉर्मेशन कहलाती है। फियोफाइसी वर्ग के अंतर्गत क्लैंप फॉर्मेशन आपसे पूछा जाएगा तो याद रखिएगा, फियोफाइसी वर्ग के अंतर्गत भूरे शैवाल को शामिल किया गया। इसमें क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल सी पाया जाता है। लेथेरिया बुलपिना नुकसानदायक लाइकेन है। लेथे, लेथारिया बुलपिना नुकसानदायक लाइकेन है। यह एक प्रकार का जहरीला लाइकेन है, इसे वोल्फ मास भी कहते हैं। साइनोफाइसियन शैवाल की ऊपरी परत म्यूसिलेज की बनी होती। साइनोफाइसियन शैवाल की ऊपरी परत म्यूसिलेज की बनी होती है, जो बरसात का पानी सोख लेती है और फिसलनदार हो जाती है। क्लेमाइडोमोनास का जीवन चक्र हैप्लॉन्टिक प्रकार का होता है। इसका मुख्य पौधा अगुणित होता है, जिसके युग्मकधानी में अगुणित युग्म उपस्थित होते हैं। कह रहा क्लेमाइडोमोनास का जीवन चक्र हैप्लॉन्टिक प्रकार का होता है। इसका मुख्य पौधा अगुणित होता है, जिसे जिसके युग्मकधानी में अगुणित युग्मक उपस्थित होते हैं। क्लेमाइडोमोनास डिब्रिएनम में संयुग्मन, कह रहा क्लेमाइडोमोनास डिब्रिएनम में समयुग्मन, क्लेमाइडो यानी आइसोगैमस, क्लेमाइडोमोनास ब्राउनी में एन आइसोगैमस, क्लेमाइडोमोनास कोक्सीफेरा में अंडयुग्मक यानी ओगैमस प्रकार का लिंगी जनन पाया जाता है। क्लेमाइडोमोनास में अलैंगिक जनन चल बीजाणुओं द्वारा होता है। नीली हरी शैवालों को साइनोफाइटा के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है, जो मोनेरा जगत के अंतर्गत आता है। इसमें प्रकाश संश्लेषण का स्थान क्रोमैटोफोर होता है। प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सा स्थान होता है? क्रोमैटोफोर होता है। इनमें पाया जाने वाला मुख्य वर्णक फाइकोसिन होता है। यह क्लोरोफिल ए, बी, कैरोटीन तथा सी फाइकोरिथ्रिन भी पाए जाते हैं। कह रहा कि इसमें chlorophyll A, chlorophyll B, carotene या फाइ सी फाइकोइरिथ्रिन पाए जाते हैं। फ्यूकोजेंथिन एक वर्णक है जो मुख्य मुख्यतः भूरे शैवालों में पाया जाता है, जैसे एक्टोकार्पस, फ्यूकस इत्यादि। क्लोरेला नामक हरे शैवालों का उपयोग अंतरिक्ष यानों में ऑक्सीजन के उत्पादन के लिए होता है। एलेरिया एल्बा, सारगासम, लेमिनेरिया आदि शैवाल खाद्य शैवाल के रूप में प्रयोग में किए जाते हैं। लेमिनेरिया नामक शैवाल से आयोडीन उत्पन्न होता है। इस इस शैवाल को खाने में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अल्बा को समुद्री सलाद के रूप में जाना जाता है। अल्बा को क्या कहते हैं? समुद्री सलाद के रूप में जाना जाता है। चट्टानों पर उगने वाले, चट्टानों पर उगने वाले लाइकेंस को सेक्सिकोल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? सेक्सिकोल्स कहते हैं। यह मुख्य रूप से डर्मेटोकार्पन होता है। क्या कहलाता है? इसका मुख्य रूप से उदाहरण जो क्या है, डर्मेटोकार्पन इसका उदाहरण होता है। तो ये थे कुछ आपके महत्वपूर्ण 50 प्रश्न, और यह 50 प्रश्न आपके ना सिर्फ 50 प्रश्न हैं, इसमें एक एक में दो दो तीन तीन चार चार पॉइंट्स हैं। अगर आप इसे मन से पढ़ेंगे, याद करेंगे, लिखें करके याद करेंगे, नोट्स बनाएंगे, तो मुझे भरोसा है कि आपको इसका लाभ अवश्य एग्जाम में मिलेगा और आप बहुत सस्ते में इसे प्राप्त कर सकते हैं। ओनली 99 रुपये में। एक दो पीडीएफ नहीं, सभी पीडीएफ आपको 99 रुपये में मिल जाएंगे। आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करके जुड़ें, अपने मित्रों को जोड़ें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।